लोगों की हालत ऐसी ही नहीं कि वो 200-300-400 रुपे लीटर पैटरॉल खरी सके लोगों के पास पहली एक वक्ते खाना छोड़ चुगे अब दो वक्ते खाना छोड़ देंगे मेरे लिए आम आदमी के मश्वरा है यह बिल्कुल घबरानी जुरह थी कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा और दुनिया का बार्वा सबसे बड़ा शहर है रोश्णियों के शहर कराची की तक्रीबन अबादी एक करोड़ और सट लाग चालिस हजार है पर इसी शहर का हाल ऐसा हो गया है कि गरीब आदमी जिन्दगी गुजारने के बज़ाए काटने पर मजबूर है लोगों के पास दो वक्त की रोटी तक नहीं है ऐसे हाला और अफरत अफ्री में जहां हर इनसान महिंगाई से परिशान है वहां कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बगएर मजब जात देखते हुए इनसानियत के लिए एहम ख़दमात अंजाम दे रही है उन्हीं में से एक नाम जेरी सी का है जेरी सी फांडेशन आज पूरे सिंद में समाजी कामों में ख़दमत अंजाम दे रही है जिसमें मुफ्त इलाज के लिए अस्पताल काइम करें है यहां मुफ्त कैंसर और डायलेसिज और हंगामी सूरतेहाल कोवेड में इन्होंने बहुत सारे कैंस भी लगाए इस वाख हैल्थ के सेक्शन में हम मुफ्तलिफ सरकारी इस्पतालों में हमारी टीमें हैं अवान की असानी के लिए प्री आंब्यूलेंस और मयद बस सर्विस परहां किये जेडीसी फांडेशन ने तालीमी तबके में बहतरी के लिए और बच्चों का आने वाला कल बहतर करने के लिए फ्री अडवांस कॉर्स जिसमें लैंग्विज, इकॉमर्स और अमाजॉन जैसे दो सोक से जायद कॉर्स पढ़ाए जा रहे हैं बेर उजगारी को दूर करने के लिए अमाजॉन और दीकर एकॉमर्स के कॉर्स फ्री में करवाने के लिए फ्री आईटी सिटी कोल दी है इन तमाम चीज़ें काम कर रहे हैं मेरे लिए आम आदमी को मश्वरा है यह बिल्कुल घबरानी है जोरती है बहले एक चोटा दा पान का के भी नहीं से लेकिन हमाज चोटा मुटा काम डालें अगर अपनी फैमली को खड़ा करना चाते हैं शर्माएं बिल्कुल भी नहीं है नहीं कि वो 200-300-400 रुपे लिटर पैटरॉल खरी सके लोगों के पास पहली एक वक्त खाना चोड़ चूड़ चूड़ कि आप दो वक्त खाना चोड़ देंगे JRC कुरबानी प्रोड़ाम में हम यहां पर सैकड़ों उड़ गाए वैल बखरे कुरबान करते हैं और उसका 5-5 किलोगा पैकट बना के बस्तियों में तक्सीम करते हैं JRC का अपना में आफिस अंचोली में काइम है जहां अवाम की मसले और परिशानियां माली मदद बेरोज़ारी के हल के लिए खिदमत अंजाम दी जाती है JDC की खिदमात को देखते हुए क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम इंसानियत की खिदमत के लिए JDC का साथ दें जादा से जादा डूनेशन करें ताकि इस मर्क में कोई भूका ना सो सके JDC Foundation को इनकी आला खिदमात की वजह से इने दुनिया भर से अंगिनत इनामाद और एजज़ाद मिले है अवाम के लिए मैसेज दूंगा जहां पुर्वानी गोष्ट तीन हिस्से होते हैं आप अपने लिए रखते हैं वरीबों के लिए इसके महलेदार रिष्तदारों के लिए वैसी कोशिश करें कि इस बार अपना हिस्सा भी जो उन लोगों तक पहुंचा दें कि जो बिचार हुआ